प्रिय दर्शकों, Star Moon Astro channel में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं टी सी गौतम एस्ट्रोलॉजर। आज हम केन्द्राधिपति दोष के विषय में बात करेंगे। जैसा कि केन्द्राधिपति दोष का नाम है, इसका मतलब यह है कि ग्रह को दोष लग जाना, यानी कि जो केंद्र में ग्रह हैं शुभ ग्रह, उनको दोष लग जाना। तो केन्द्राधिपति दोष जो है हमेशा जो है शुभ ग्रह को लगता है, जो कि शुभ ग्रह हमारे हैं गुरु, जो नैसर्गिक सबसे ज़्यादा शुभ ग्रह हैं, उसके बाद हैं शुक्र, उसके बाद हैं बुध और उसके बाद है चंद्रमा। ये हमारे चार ग्रह शुभ ग्रह माने गए हैं, जिनको कि केंद्र में होने से उनको दोष लग जाता है यदि वो मारक भाव के भी स्वामी बनते हैं। तो सबसे पहले ये ये है कि जब भी ग्रह जो है हमारा और यदि मारक भाव का स्वामी बनता है तो वो केन्द्राधिपति दोष में आ जाता है। तो आइए हम इसके बारे में लग्नों के अनुसार बताते हैं कि कौन सा ग्रह किस लगन में जो शुभ ग्रह केन्द्राधिपति दोष से पीड़ित हो जाता है। तो पहले मेष लगन के अंदर हम देखते हैं कि मेष लगन में सप्तम भाव के अंदर जो है सातवीं राशि आती है, जिसका स्वामी शुक्र है, और दूसरे भाव में दो नंबर की राशि आती है वृषभ, उसका स्वामी शुक्र है। यानी कि दोनों भाव जो है ये केंद्र और ये दूसरा भाव दोनों मारक भाव हैं। इसके अंदर मेष लगन में शुक्र जो है सबसे ज़्यादा केन्द्राधिपति दोष से पीड़ित होता है। तो ऐसे ही हम मिथुन लगन के अंदर लेते हैं। मिथुन लगन के अंदर जो है सप्तम भाव के अंदर राशि पड़ती है धनु राशि, और दसम भाव के अंदर पड़ती है मीन राशि, जिसका स्वामी गुरु है, जो कि सप्तम भाव जो है मारक भाव है उसका भी वो स्वामी है, इसलिए उसको भी केन्द्राधिपति दोष लगता है। इसी तरह से यदि हम देखते हैं कि कन्या लगन के अंदर भी जो है सप्तम भाव का जो स्वामी है वो बनता है मीन लगन में गुरु, और चौथे भाव का जो स्वामी है वो धनु लगन धनु राशि पड़ती है, उसका भी स्वामी जो है गुरु है। तो इसको केन्द्राधिपति दोष लगा क्योंकि ये मारक भाव है हमारा, सप्तम भाव का भी स्वामी है। इसी तरह से यदि अगर हम वृश्चिक वृश्चिक लगन को देखते हैं तो वृश्चिक लगन के अंदर भी सप्तम भाव के अंदर वृषभ राशि पड़ती है, जिसका स्वामी शुक्र है और वो बारहवें भाव का में भी सप्तम यानी सात नंबर की राशि तुला राशि पड़ती है, जिसका स्वामी शुक्र है। यानी कि शुक्र जो है वृषभ राशि सप्तम भाव में आने से यानी मारक भाव में आने से ये शुक्र जो है यहाँ पर केन्द्राधिपति दोष से पीड़ित हो गई। इसी तरह से यदि हम देखते हैं कि धनु लगन के अंदर, धनु लगन में जो है मिथुन राशि पड़ती है सप्तम भाव में, जो कि मारक भाव है, और दसम भाव में कन्या राशि पड़ती है, यानी कि दो केंद्र का स्वामी है और ये जो है केन्द्राधिपति दोष से पीड़ित है। केन्द्राधिपति दोष जब गुरु ये जब ये बुध जो है यदि अकेला बैठा हो कुंडली के अंदर या सौम्य ग्रह के ग्रह के साथ में बैठा हो तो ये इसको दोष लगता है, और यदि ये पापी ग्रह के साथ में बैठता है तो इसको दोष नहीं लगता, क्योंकि ये पहले ही पापी हो हो गया है। तो इसी तरह से हम जो है मकर लगन के अंदर देखते हैं कि मकर लगन के अंदर सप्तम भाव के अंदर जो कि एक मारक भाव है का स्वामी जो है चंद्रमा बनता है, जो कि कर्क राशि पड़ती है। तो हमने बताया था कि जो भी ग्रह जो है शुभ ग्रह यदि मारक भाव का स्वामी बनता है तो वो केन्द्राधिपति दोष उसमें आ जाता है। तो इसी तरह से चंद्रमा के अंदर केन्द्राधिपति दोष है और चंद्रमा यदि पक्ष बली है तो इसमें दोष रहेगा, और यदि ये क्षीण बली है चंद्रमा तो ये इसमें केन्द्राधिपति दोष से रहित रहेगा। तो इसी तरह से हम जो है देखते हैं मीन लगन के अंदर, और मीन लगन के अंदर जो है सप्तम भाव के अंदर कन्या राशि पड़ती है और चौथे भाव में मिथुन राशि पड़ती है। यानी कि सप्तम भाव जो है हमारा मारक है उसका स्वामी है बुध, तो ये भी जो है केन्द्राधिपति दोष में आ जाएगा। तो इसी तरह से जो है हमारे सातों लगन के अंदर जो है हमारे शुभ ग्रह ये चार हैं, चारों के चारों जो है ये केन्द्राधिपति दोष से आ जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि ग्रह जो है केंद्र के अंदर दो भाव का स्वामी है और उसमें ही सप्तम भाव हमारा मारक होता है, उसके स्वामी जब ये बनते हैं तो इनको शुभ ग्रहों को केन्द्राधिपति दोष लग जाता है। अगर लगन का लग्नेश जो है वो कभी भी उसको केन्द्राधिपति दोष नहीं लगता, क्योंकि वो लगन को हम त्रिकोण और दोनों का मालिक मानते हैं, केंद्र और त्रिकोण का मालिक मानते हैं, इसलिए लग्नेश को लग्नेश को कभी भी कृपा केन्द्राधिपति दोष का दोष नहीं लगता है। तो केन्द्राधिपति दोष के बारे में यही है कि जब भी कोई ग्रह, शुभ ग्रह यदि केंद्र के अंदर अगर हों तो उनके अंदर शुभता जो है वो अपनी छोड़ देते हैं, और यदि केंद्र के अंदर पापी ग्रह हैं तो वो अपनी पाप प्रभाव छोड़ देते हैं, यानी कि तटस्थ हो जाते हैं, यानी कि न्यूट्रल हो जाते हैं। इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि जो है ग्रह जो है अपना फल जो है, मान लो शुभ ग्रह है तो वो अपना जो है जो है बुरा प्रभाव करेगा, ऐसा नहीं है। या जो है पापी ग्रह हैं वो अपना पाप प्रभाव छोड़कर शुभ प्रभाव देंगे, ऐसा नहीं है। ये केवल तटस्थ हो जाते हैं और इनका फल न्यूट्रल हो जाता है, यानी कि फल में अपनी ये कमी कर देते हैं। जिस इसी तरह से जैसे मान लो शुभ ग्रह जो है हमारे केंद्र के अंदर बैठते हैं, और जैसे मान लो ये हमारा हंस महापुरुष योग बनाते हैं गुरु, यदि अपनी राशि के अंदर बैठते हैं केंद्र के अंदर तो ये हंस महापुरुष योग बनाते हैं, और यदि ये केंद्राधिपति दोष से पीड़ित हैं तो इस योग का फल इतना नहीं मिल पाता है। और इसी तरह से भद्र नाम का योग जो ना बुध बनाते हैं, यदि वो अपनी राशि में होते हैं या ऊंच के होते हैं तो वो भी एक भद्र महापुरुष योग बनता है। लेकिन अगर उनको केन्द्राधिपति दोष लगा हुआ है तो उनको भद्र महापुरुष योग का फल उतना नहीं मिल पाता, उसमें कमी आ जाती है। इसी तरह से मालवीय योग होता है, जो कि शुक्र जो है अपनी राशि के अंदर अगर बैठे हुए हैं केंद्र में तो वो बनता है, और वो भी अगर पीड़ित केन्द्राधिपति दोष से हैं तो उसके द्वारा वो मालवीय योग का जो है फल इतना नहीं मिल पाता, यानी कि फल के अंदर कमी आ जाती है, क्योंकि फल केन्द्राधिपति दोष क्योंकि लग गया तो उसके अंदर फल में कमी हो जाती है। तो इसी तरह से जो है हमारे ये केन्द्राधिपति दोष में जो है शुभ ग्रह ही अधिक जो है प्रभाव प्रभावित होते हैं, क्योंकि ये जो है अपना प्रभाव जो है नहीं पूरी तरह से दे पाते, शुभ होने के कारण थोड़ा सा उसमें कमी कर देते हैं। तो ये केन्द्राधिपति दोष की परिभाषा है इसी तरह से। तो आज इतना ही। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे कि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक शीघ्र पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।